हेलो नमस्का साथियो मैं प्रेम प्रकास आपका स्वागत है आज हम पड़ेंगे प्रिशनली 4.4 4.4 का पहला क्यूसन आपको दे रखा है कि एक चरवाले और दो चरवाले समिकर्ण के रूप में वाई बराबर 3 का जामेतिये निरूपर्ण लिखिए तो हम कैसे लिखेंगे आपको समिकर्ण दे रहका है वाई बराबर 3 और एक चरवाले के रूप में लिखना है तो आपको एक एक्स क्हिंचना है ये मैंने खिंच लिया ये एक वाई एक्स ये है वाई डेस और ये है वाई और यहां पर बीचो बीच में 0 यहां पर माइनस 1, माइनस 2 यहां पर 1, 2 और यहां पर 3 अब देखो Y कामान 3 यह रहा है यहां पर Y कामान 3 और सेकिंड पॉइंट में यह कह रहा है कि दो चरवाले के रूप में तो दो चरवाले के रूप में हैं तो हमें दोनों आक्स खींच लेने हैं ये मैंने खींच लिए दोनों आक्स ये X और ये है X डेस ये Y और ये है Y डेस यहां पर एक यहां पर दो और यहां पर तीन ले लिया एक दो और तीन माइनस एक और माइनस एक y का मान तीन है x का मान चाहिए कुछ भी हो तो y का मान तीन रहना चाहिए x का मान चाहिए कुछ भी हो ये इस प्रकास से आजाएगा Y का मान तो 3 लेकिन X का मान चाये कोई भी हो उससे कोई फार्क ने पड़ेगा क्योंकि X तो है नहीं X का मान तो 0 अब 0 को आप किसी से भी गुणा करा हो 3, 4, 5 आप X का कोई सा भी मान ले हो वो 0 ही होगा इसी प्रकार आगे second point दे रहे हैं एक चरवाल और दो चरवाले समिकंड की रूप में आपको दे रहे हैं 2X प्लस 9 को जामीतिय निरूपित करना है 2X प्लस 9 को 2X प्लस 9 बराबर 0 दोसरा परसन आपको दे रहे हैं 2X प्लस 9 बराबर 0 इसको 1-4 वाले समिकंड की रूप में और 2-4 वाले समिकंड की रूप में व्यक्त करना है X बराबर 9 को दे भेस्ती माइनस 9 इंटो में 22 बराबर बैस्ती आजाएगा बट्टा में X बराबर माइनस 9 में 2 का भाग लगाएख लगांगा तो आजएगा 4.5 यह आ गया X का मान अब एक चरवाला की रूप में लिखना है तो आप X अक्स किन्स लीजिए यहां पर बीच में 0 यहां पर 1, यहां पर 2, 3 और यहां पर 4 माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 और माइनस 4 और यहां पर में ले लेता हूँ माइनस 5 अब देखो माइनस का 4.5 कहां आएगा माइनस 4 और माइनस 5 के बीच में आजाएगा यहां पर आजाएगा माइनस 4.5 यह है X का मान यह तो था एक चरवाले की रूप में अब दो चरवाले की रूप में लेंगे तो यह Y X और यह हो जाएगा X X यह हो जाएगा y x यह y y dash है और यह है x x dash 1 2 3 1 2 3 1 2 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 1 minus 2 1 2 3 1 2 और 3 x का मान कितना है minus 4.5 यह यहां पर आएगा x का मान minus 4.5 तो यहां से आप एक रेका 15 देना y x के समानतर इसका समयकर लिख देना 2 x plus 9 बराबर 0 तो y x के समानतर minus 4.5 से है एक रेका आजाएगी यह हो गया 2 चर की रूप में इसका जामीति है निरूपन तो इस परकार से हैं यह परस्णावली अपनी 4.4 तो आज अपनी परस्णावली 4.4 कंप्लीट हो गई है आगे हम पढ़ेंगे पांचवी यूकलीड की जामीति के बारे में तब तके लिए नमस्कार धन्यवाद